Hello students, welcome to my channel. आपके अपने प्यारे से चैनल में आपका स्वागत है बच्चों। स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप हार्डवर्क कर रहे होंगे। इस वीडियो में बच्चों हम chapter 13 magnetic effects of electric current से थर्ड Lecture स्टार्ट करने जा रहे हैं CBSE क्लास 10 science के लिए। बच्चों यहाँ पर जो हम टॉपिक कवर करने वाले हैं वो होंगे आज electric motor, working principle of motor, construction of motor, various parts और वेरियस पार्ट्स के रोल्स, जैसे split ring और carbon brushes, यानी उनके रोल क्यों हैं, हम क्यों उन्हें यूज़ कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे। और यहाँ पर हम ये भी जानेंगे कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं। अब अगर हम Chapter 13 की बात करें तो मोटर और जनरेटर, यहाँ से क्वेश्चन बहुत ही बनते ही बनते हैं, यानी बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं इस चैप्टर के। सो विदाउट एनी डिले फटाफट मूव करते हैं। सबसे पहले बच्चों हमें समझना है electric motor क्या है, यानी मोटर कैसे हम बताएं कि मोटर क्या होता है। So motor is a device that converts electrical energy into mechanical energy. यानी मोटर एक ऐसा डिवाइस होता है जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। यानी हमने उसे कुछ इलेक्ट्रिसिटी दी और उसने मैकेनिकल एनर्जी में उसे कन्वर्ट कर दिया, यानी कुछ हमें मैकेनिकल वर्क मिला, राइट स्टूडेंट्स। तो हमारे मन में ये क्वेश्चन आता है कि भाई मोटर वर्क कैसे करता है, है ना। ये तो हमने जान लिया मोटर क्या होता है, लेकिन मोटर वर्क कैसे करता है, कैसे ये घूम जाता है, जैसे हम उसको करंट देते हैं तो वो राउंड राउंड ऐसे घूमने लगता है। तो यही सारी चीजें हम यहाँ पर सीखने आए हैं। सो बच्चों थोड़ा सा मैं आपको बैक लेकर जाता हूँ, Lecture 2 की बात करता हूँ। Lecture 2 में हमने ये जाना था कि करंट कैरिंग कंडक्टर को अगर हम मैग्नेटिक फील्ड में प्लेस कर देते हैं तो उस पर एक फोर्स लगता है। अगर बच्चों आपको ये बात नहीं पता है तो आप सेकेंड Lecture जाकर देखिए, वहां पर आपको ये चीजें बहुत अच्छे से समझाई गई हैं कि अगर एक करंट कैरिंग कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं परपेंडिकुलरली तो उस पर एक फोर्स लगता है और उस फोर्स की direction Fleming's left hand rule से हम जान लेते हैं। सो स्टूडेंट्स यही प्रिंसिपल है मोटर का, यानी वर्किंग प्रिंसिपल। इसके ऊपर एक क्वेश्चन बनता है बच्चों कि write the working principle of electric motor, कि मोटर का वर्किंग प्रिंसिपल आप हमें समझा दीजिए। सो बच्चों इसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या होगा? When a current carrying coil is placed in a magnetic field, it experiences a couple of forces due to which it rotates about an axis. यानी यहाँ पर कंडक्टर तो है ही, लेकिन उस कंडक्टर से हमने क्या बनाया, उसको एक रेक्टेंगुलर कॉइल बनाया है। जैसे यहाँ पर आप डायग्राम में देखेंगे, कॉइल तो बच्चों रेक्टेंगुलर भी हो सकती है, सर्कुलर भी हो सकती है, लेकिन हमें समझना है कि अगर कंडक्टर की जगह हमने उसको एक कॉइल की फॉर्म दे दी है, यानी उसको जो आकार दिया है वो कॉइल का दिया है, तो यहाँ पर देखिए इस कॉइल में आर्म्स हैं, जैसे A B, B C, C D, D A, right. और इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन हो गई बच्चे नॉर्थ से लेकर साउथ, यानी ये डायरेक्शन हो गई नॉर्थ से साउथ। ध्यान से समझेंगे बच्चों, करंट जो कॉइल रखी हुई है इस तरीके से रखी हुई है, कॉइल में जो बच्चों करंट फ्लो कर रहा है वो फील्ड के परपेंडिकुलर कर रहा है इस पोजीशन में, राइट। तो यहाँ पर क्या होगा बच्चों कि ए बी जो आर्म है उस पर बच्चों डाउनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगेगा according to Fleming's left hand rule. ध्यान देना, चाहे तो यहाँ पर आप बच्चों अपनी मर्जी से फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल को अप्लाई कर सकते हो। थोड़ा वीडियो को पॉज कीजिए और फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल यहाँ पर अप्लाई कीजिए। तो बच्चों आप जानेंगे कि फोर्स की डायरेक्शन क्या हुई, डाउनवर्ड। उस कॉइल पर फोर्स की डायरेक्शन एक तरफ डाउनवर्ड और दूसरी आर्म पर हो गई अपवर्ड, क्योंकि वहां पर करंट की डायरेक्शन देखिए घूम कर आ रहा है करंट, तो रिवर्स हो गई है फर्स्ट वाले के, तो फोर्स की डायरेक्शन भी रिवर्स हो जानी है। सो इस तरीके से एक कपल ऑफ फोर्सेस लगते हैं। कपल ऑफ फोर्सेस मतलब forces are acting in opposite direction, है ना। डिफरेंट एक पर्टिकुलर आर्म है, उस पर अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लग रहे हैं, तो वो आर्म क्या होगी, घूम जाएगी। सो, जब फोर्सेस अपोजिट डायरेक्शन में लग रहे होते हैं और वे कुछ रोटेशनल इफेक्ट देते हैं तो हम उनको बोलते हैं कपल ऑफ फोर्सेस। तो यहाँ पर जो ये फोर्स लगता है, है ना, ये फोर्स क्या प्रोड्यूस कर रहा है, कपल ऑफ फोर्सेस, जिसकी वजह से ये आर्म यानी एक कॉइल एक एक्सिस के अराउंड मूव करना शुरू कर देती है। जैसे यहाँ पर ये हो गई बच्चों एक्सिस ऑफ रोटेशन। इस एक्सिस ऑफ रोटेशन के अबाउट ये क्या करने शुरू कर देगी, कॉइल मूव करना शुरू कर देगी। सो ये हो गया वर्किंग प्रिंसिपल ऑफ मोटर। तो यहाँ पर आपने ध्यान से देखिए कि हमने कॉइल को S1 S2 दो split ring, इनको हम बोलते हैं बच्चों split ring, split ring से हमने इनको कनेक्ट किया हुआ है, राइट। अब ये split ring जो है बीच में इनके एक्सल है यानी जो शाफ्ट है, और शाफ्ट से कनेक्टेड है पुली। तो जब भी ये कॉइल मूव करेगी split ring इसके साथ मूव करेंगी और split ring के साथ मूव करेगा शाफ्ट और शाफ्ट के साथ पुली। अब जो यहाँ पर B1 B2 है इनको बोलते हैं बच्चों ब्रशेस, ब्रशेस यानी हम इनको बोलते हैं कार्बन ब्रशेस। कैसे ब्रशेस हैं बच्चों, ये कार्बन ब्रशेस हैं। कार्बन ब्रशेस बच्चों कनेक्टेड होते हैं S1 S2 यानी split ring से, लेकिन ये फिक्स नहीं होते हैं, ये मूव करते हैं, स्लाइड करते हैं इस तरीके से। यानी जब ये कॉइल मूव करेगी तो S2, S2 जो split ring है वो घूमकर S1 की पोजीशन पे आ जाएगी, तो B1 connect हो जाएगा S2 से और B2 connect हो जाएगा S1 से। थोड़ी देर में हम समझेंगे इसकी वर्किंग, लेकिन फिलहाल आप यहाँ पर इसके पार्ट समझ लीजिए। हमने बाहर से बैटरी से करंट प्रोवाइड कराया through brushes B1 and B2 जो कि कनेक्टेड है S1 और S2 split ring से, राइट। split ring क्या है, ब्रशेस क्या है, बहुत अच्छे से डिटेल में आगे जाके समझेंगे। तो करंट को एक डायरेक्शन मिली A to B, लेकिन जैसे ही CD इस तरफ आई BA की तरफ या AB की तरफ, तो S2 connect हो गया B1 से, तो उसकी डायरेक्शन रिवर्स हो जाएगी। जैसे यहाँ पर A से B है और यहाँ पर C, C से D है, तो जब ये आर्म इधर आएगी AB की तरफ तो डायरेक्शन हो जाएगी D से C और उधर हो जाएगी बच्चों B से A। सो इन दिस वे जो रोटेशन है वो कंप्लीट होता रहेगा, राइट। ऐसा नहीं है कि ये आर्म इधर आ गई तो फिर अब फिर दोबारा फोर्स रिवर्स हो गया, तो जितना इधर मूव हुई थी उतना ही वापस मूव हो गई, राइट। तो कंप्लीट रोटेशन के लिए हमें यहाँ पर split ring यूज करना होता है। तो खैर अभी हमने बात की वर्किंग प्रिंसिपल की। तो वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, जब एक करंट कैरिंग कॉइल एक मैग्नेटिक फील्ड में प्लेस होती है तो उस पर कपल ऑफ फोर्सेज एक्ट करते हैं, जिसकी वजह से वो कॉइल राउंड राउंड घूम जाती है बच्चों।
आगे जाके बात करेंगे बच्चों वर्किंग की, वर्किंग समझते हैं। तो मैंने आपको बताया कि भाई बच्चों यहाँ पर जो एस वन एस टू हैं ये क्या है बच्चों, यहाँ पर split रिंग्स हैं, split ring है ना। split ring क्या होता है, मान लीजिए एक रिंग है इस तरीके से, हम उसको बीच से कट कर दें, राइट, इस तरह, तो ये क्या हो जाती है, स्प्लिट है, यानी डिवाइडेड रिंग है, यानी दो भागों में डिवाइडेड है। एक लेट से ये हो गया और दूसरा हो गया ये। तो इस तरीके से दो रिंग होती हैं जो कि शाफ्ट पर लगी होती हैं और उस पर लगी होती है पुली, राइट स्टूडेंट्स। सो इस तरीके से बच्चों ये जो split ring है वो एक रिंग है जो कि स्प्लिटेड होती है दो पार्ट्स में, राइट। तो एक हो गई S1 बच्चों और एक हो गई बच्चों S2। और ये है बच्चों carbon brushes. B1 B2 को हम बोलते हैं, इनको बोलते हैं कार्बन ब्रशेस, यानी ये कार्बन के मिले बने होते हैं। जैसे कि different type of graphite material को यूज करके हम कार्बन ब्रशेस बनाते हैं। कार्बन ब्रशेस क्यों बनाते हैं हम अभी समझेंगे थोड़ी देर बाद, लेकिन यहाँ पर हमारे ब्रशेस कैसे होते हैं, कार्बन ब्रशेस होते हैं जो कि कॉन्टैक्ट प्रोवाइड करता कराते हैं, स्पार्क फ्री कॉन्टैक्ट, यानी जब वो S1 S2 इधर शिफ्ट होंगे तो ब्रशेस में स्पार्किंग नहीं होगी, राइट। तो सोचिए positive terminal of battery B1 brush से कनेक्टेड है और B1 brush ने S1 को करंट फ्लो कराया, S1 पर करंट प्रोवाइड कराया बच्चों, और करंट फ्लो किया A to B। तो A to B अगर करंट जा रहा है और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है नॉर्थ से साउथ, तो AB arm पर डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक फोर्स लगता है, है ना। और इसी तरह अगर हम फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल को CD आर्म पर अप्लाई करें तो हमें डायरेक्शन मिलेगी अपवर्ड। तो इस तरीके से कॉइल बच्चों क्या कर जाता है, मूव कर जाती है, इस तरीके से घूम जाती है। तो जैसे ही ये CD AB की जगह आएगी बच्चों, देखो नेक्स्ट AB CD की जगह आ गई और CD AB की जगह आ गई, राइट। तो अब क्या होगा, अब S2 कनेक्टेड हो गई ब्रश B1 से। देखिए S2 जो split ring है वो अब B1 से कनेक्टेड है, राइट। पहले करंट था बच्चों B to A and D to C, लेकिन जैसे ये घूमकर इधर आया, AB अगेन इधर आया, तो A to B और C to D। क्यों? क्योंकि ब्रश B1 अब कनेक्टेड है S1 से, तो अब कनेक्टेड है S2 से। सो split ring भी साथ में मूव कर रही हैं, तो split ring ऑल्टरनेटिवली ब्रशेस से कनेक्ट होती हैं। इसी तरीके से करंट की डायरेक्शन रिवर्स हो जाती है। मान लीजिए S2 split ring B1 से कनेक्टेड है तो डायरेक्शन हो गई D to C, लेकिन जैसे ही CD दोबारा घूमकर AB की तरफ पहुंचेगी तो अब CD आर्म से जो S2 split ring कनेक्टेड है वो B2 से कनेक्टेड है और B2 में करंट की डायरेक्शन है ये, राइट। तो डायरेक्शन हो गई C to D। इससे पहले क्या थी, D to C। तो डिपेंड करता है जब कॉइल का वो आर्म लेफ्ट में आता है तो उसमें करंट की डायरेक्शन वही हो जाए ताकि उस पर फोर्स डाउनवर्ड में लगे, और जब वही आर्म दूसरी तरफ पहुंचे तो उसमें करंट की डायरेक्शन रिवर्स हो जाए ताकि उस पर फोर्स अपवर्ड डायरेक्शन में लगे, ताकि रोटेशन कंप्लीट हो सके। अगर डायरेक्शन रिवर्स नहीं होगी तो अगर वो बच्चों हाफ रोटेशन करके इधर आई है तो फिर हाफ वापस हो जाएगा, यानी हमें कंप्लीट रोटेशन नहीं मिलेगा। सो split ring क्या कर रही है बच्चों, करंट की डायरेक्शन को रिवर्स कर दे रही हैं ताकि हमारा रोटेशन जो आर्म का और जो कॉइल का रोटेशन है वो कंप्लीट हो सके, है ना स्टूडेंट्स। तो खैर ये तो थी वर्किंग कि किस तरीके से आर्म पर फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल के अकॉर्डिंग फोर्सेस लगते हैं और किस तरीके से यहाँ पर कपल ऑफ फोर्सेस मिलते हैं, किस तरीके से हमें रोटेशन मिलते हैं, राइट। और split ring और स्प्लिट रिंग्स और ब्रशेस का क्या रोल है, यहाँ से एक क्वेश्चन भी बनता है, है ना स्टूडेंट्स। तो हम समझेंगे एक क्वेश्चन यहाँ से जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, व्हाट इज split ring. तो बच्चों split ring को हम कम्यूटेटर भी बोलते हैं, split ring और कम्यूटेटर बेसिकली एक सिंपल रिंग है विच इज डिवाइडेड एक्सियली, यानी एक्सियली हमने उसको दो भागों में बच्चों क्या कर रखा है, डिवाइड कर रखा है। यहाँ पर मैंने आपको समझाया था भी कि एक जैसे एक रिंग है उसको अगर हम दो इक्वल भागों में डिवाइड कर दें इस तरीके से, बीच से स्प्लिट कर दें, डिवाइड कर दें, तो वो कहलाती है split ring. अब नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है बच्चों, what is the role of split ring. तो बेटा दो क्वेश्चन ऐसे बहुत इंपॉर्टेंट बनते हैं, split ring क्या है और split ring का रोल क्या है। तो मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया था split ring का रोल क्या है। split ring कोयल के साथ मूव करती है, तो अगर S1 split ring B1 से कनेक्टेड है, S2 B2 से कनेक्टेड है, देन हाफ रोटेशन के बाद S2 B1 से कनेक्ट हो जाएगी और S1 B2 से। तो इस तरीके से डायरेक्शन यानी करंट की डायरेक्शन, किसी आर्म में करंट की डायरेक्शन को रिवर्स करने के लिए यूज होती है, ताकि उस आर्म पर हमेशा एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही फोर्स लगे, ताकि रोटेशन कंप्लीट हो सके। तो split ring is used to reverse the direction of current in the coil to complete the rotation of coil in the same direction, right students. यानी सेम डायरेक्शन में रोटेशन को कंप्लीट करने के लिए स्प्लिट रिंग्स यूज होती है। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से बनता है, what is the role of carbon brushes in a motor. तो कार्बन ब्रशेस किसके बने होते हैं? वेरियस टाइप ऑफ ग्रेफाइट्स, जैसे कि सिल्वर ग्रेफाइट है ना, कॉपर ग्रेफाइट, तो काफी सारे ग्रेफाइट हमें पता है कंडक्टर होता है, राइट। यानी कार्बन का एक ऐसा मटेरियल होता है जिसमें कि हम करंट को कंडक्ट करा सकते हैं, उसकी कंडक्टिविटी बहुत अच्छी होती है। सो कार्बन ब्रशेस का क्या रोल है? कार्बन ब्रशेस करंट कैरी करते हैं कहां पर? Moving part of the motor पर। यानी मूविंग पार्ट क्या है? कोयल है, और कोयल से कनेक्टेड है स्प्लिट रिंग्स। तो ब्रशेस स्प्लिट रिंग्स को करंट प्रोवाइड कराते हैं, लेकिन वो परमानेंट कांटेक्ट में नहीं है, वो स्लाइड करते हैं इस तरीके से, टच में रहते हैं, राइट स्टूडेंट्स। अब अगला क्वेश्चन आता है कि भाई ब्रशेस ने मोटर के मूविंग पार्ट पर करंट तो प्रोवाइड करा दिया बच्चों, लेकिन हमने कार्बन ब्रशेस क्यों यूज किए? तो अगला क्वेश्चन क्या होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन होगा बच्चों, वाई कार्बन ब्रशेस। हमने कार्बन ब्रशेस क्यों यूज किया, हमने कोई कंडक्टर टच में क्यों नहीं रखा? तो कंडक्टर भी तो करंट प्रोवाइड करा सकता है स्प्लिट स्प्लिट रिंग्स को। तो क्वेश्चन यहां से आता है कि भाई कार्बन ब्रशेस ही क्यों? तो क्योंकि बच्चों कार्बन जो है यहाँ पर ब्रशेस हैं वो ग्रेफाइट्स के मिलके बने होते हैं, वेरियस टाइप ऑफ ग्रेफाइट्स, और ग्रेफाइट गुड कंडक्टर होता है। तो पहली बात कि हमें करंट कंडक्ट कराना है, मूविंग पार्ट तक पहुंचाना है, तो उसका कंडक्टर होना तो बहुत जरूरी है, राइट। दूसरा सॉफ्ट होता है बच्चों अदर मेटल से, जैसे कि भाई कॉपर।
है ना। मान लीजिए हमने कॉपर को टच में रखा होता तो यहाँ पर क्या हो जाता, कॉपर कैसा है, हार्ड है, तो कॉपर के हार्ड होने से फ्रिक्शन होता, फ्रिक्शन से उसका मेंटेनेंस आता है ना, कुछ फ्रिक्शन होता, उसका मेल्टिंग, उसका जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज कर सकता है फ्रिक्शन के कारण, रबिंग के कारण। तो इसलिए हमने सॉफ्ट मेटल यूज़ किया कार्बन, जिसका कंडक्टिविटी भी हाई है और वो सॉफ्ट भी है, और उसका मेल्टिंग पॉइंट भी हाई है। मान लीजिए बार बार रबिंग से यहाँ पर अगर टेम्परेचर इंक्रीज करता है तो क्योंकि उसका मेल्टिंग पॉइंट हाई है वो मेल्ट नहीं होगा। दूसरा लो फ्रिक्शन है, यानी ये सेल्फ ल्यूब्रिकेंट है बच्चों। कार्बन ब्रशेस जो होते हैं बच्चों ये सेल्फ ल्यूब्रिकेंट होते हैं, ये लो फ्रिक्शन है, यानी ये जब स्लाइड करेंगे split रिंग्स पर तो फ्रिक्शन कम होगा, यानी हाई मेल्टिंग पॉइंट तो है ही प्लस पॉइंट में, लेकिन उसमें लो फ्रिक्शन होने की वजह से हीट भी प्रोड्यूस कम होती है। स्पार्क फ्री होता है बच्चों, यानी यहाँ पर कोई स्पार्किंग नहीं होती है, जैसे कि बार बार वो स्लाइड करते हैं, टच में आते हैं, फिर दूसरी split ring, फिर पहली split ring, बार बार ऑल्टरनेटिवली किसी ब्रश से वो कॉन्टेक्ट में आ रहे हैं, तो वहाँ पर स्पार्क नहीं होता है, है ना, लूजिंग के कारण कोई स्पार्क नहीं होता है। सो स्पार्क फ्री कॉन्टेक्ट है। लो मेंटेनेंस है क्योंकि यहाँ पर फ्रिक्शन नहीं है, स्पार्क फ्री है, तो जो कार्बन ब्रशेज होते हैं इनकी लाइफ थोड़ी ज़्यादा होती है as compare to other brushes. So these are the reasons that's why we use carbon brushes in motor and generator. Right students, उम्मीद है आप, उम्मीद है आपको बच्चों सारे क्वेश्चंस और working of motor हमें समझ में आ गया होगा, वर्किंग प्रिंसिपल समझ में आ गया होगा, split ring और ब्रशेस के क्या फंक्शन है, क्यों हम यूज़ करते हैं, ये भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। बच्चों नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की, यानी फैराडे लॉ की, और फैराडे के बारे में बहुत इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग बातें हम जानेंगे कि फैराडे कौन थे, कैसे उन्होंने ये रिसर्च की, कैसे ये एक्सपेरिमेंट किए, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का क्या एप्लीकेशन है। राइट स्टूडेंट्स, बहुत डिटेल में हम ये चीज़ें पढ़ेंगे। जनरेटर की बात करेंगे, जनरेटर में हम जो फ्लेमिंग राइट हैंड रूल लगाते हैं to find the direction of induced current, वही बहुत अच्छे से डिटेल में हम जानेंगे। सो स्टूडेंट्स इसी तरह वीडियोस देखते रहिए। मैं आपको सजेशन दे रहा हूं कि आप सारी की सारी वीडियोस सीक्वेंस में देखें ताकि आप मैक्सिमम चीज़ें ग्रैब कर सकें। Right students, thanks for watching.